इर्फान और सुनाली बेंद्रे के बाद अब इसेक्टर की पत्नी को ब्रेस्ट कैंसर शेयर की इमोशनल पोस्ट बलेवुड पर बीते कुछ वक्त से दुखों का पहार तूट पड़ा है कुछ दिन पहले सुनाली बेंद्रे ने सोशल मीडिया पर केंसर से पीडत होने की जानकारी दी थी तो वहीं अब आयुशमान खुराना की पत्नी ने एक पोस्ट करके संसनी मचा दी है आयूश मान खुराना की पत्नी ने Instagram पर अपनी इस बिमारी का खुलासा किया साथ ही एक तस्वीर भी पोस्ट की है ताहिरा ने बताया है कि उन्हें breast cancer है और वे भी state शुन्या यानी की शुरुवाती चरंगा है ताहिरा ने अपनी इस बिमारी की जानकारी Instagram पर दी थी ताहिरा ने पोस्ट में लिखा था दैश यह तस्वीर कुछ लोगों को परिशान कर सकती है दाहिल ने ब्रेस्ट में उचस्तर की कोशिकाओं वाला DCIAS, डक्टल कारसीनुमा इनसितू होने की बात पता चली है आसान शब्दों में कहे तो यह शुरुवाती चरण स्टेज शुन्य का कैंसर से पहले का चरण है मैंने जेलीना जोली की आधी भारतिय संसकरण बन गई हूँ क्योंकि एक ही ब्रेस्ट में कैंसर हुआ है मैंने डॉक्टर से कहा कि अब समय आ गया है कि करदाशनिया को टक कर दी जाए क्योंकि पामेला का समय बीथ चुका है ताहिरा ने आगे लिखा देश मैं सभी उमर की महिलाओं को जागरूप होने के लिए कहूंगी मैं 35 साल की हूँ और दो मैमोग्राम करवा चुकी हूँ अगर आपको कोई लक्षन दिखे तो उसकी जाज तुरंत करवाए हमें अपने ब्रेस्ट से बहुत प्यार होता है इसमें स्टेक अटॉमी के बाद मुझे खुद से ज़ादा प्यार हो गया है आपको बता दें माइस्टेक टमी में ब्रेस्ट को पूरी तरह से निकाल दिया जाता है ताहिरा ने इस पोस्ट को बहुत ही मजा किया अंदाज में लिखा है साथ ही महिलाओं को जागरोख होने की बाद भी कही है ताहिरा को फिलहाल अस्पताल से चुटी मिल हई है आयूश्मान खुराना ने पतनी ताहिरा के जड़बे की सराहना करते हुए लिखा देश आप सभी की शुब कामनाओं और सपोर्ट के लिए शुक्रिया बीते साथ दिन मुश्किल भरे थे लेकिन हम दोनों ने तकिया कि इसे एक चुनौती के रूप में लेंगे मैं अपनी युद्धा ताहिरा पर गर्व महसूस करता हूँ आयूश्मान खुराना की पतनी ताहिरा कशब मशूर लेखक है इन दोनोंने लव मैरेज की थी ताहिरा कशब से पहले सुनाली बेंद्रे ने केंसर से पीरत होने की जानकारी दी थी सुनाली इन दिनों लंदन में है और अपना एलाज करवा रही है सुनाली अक्सर सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर करती रहती है हाल ही में सुनाली की एक नई फोटो सामने आई थी इसमें वो एक किताब पढ़ती नजर आ रही थी जिसका नाम में जेन्टल्मन इन मॉस्को है सुनाली अक्सर किताबे पढ़ती नजर आती है ऐसा लगता है कि अब उन्हें किताबों से प्यार हो गया है